हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पीटी और मेंस को। ओके, जो पीटी और मेंस वाला हमारा प्रोग्राम है किस तरह चलेगा। अभी तक हम लोग फोर मंथ का एक प्रोग्राम था जिसे कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें मैंने आपकी सारी एनसीईआरटीज कवर कराई थी, साथ में जो आपका बेसिक था वो कवर कराया था। अब लोग हम स्टार्ट करते हैं इसके आगे का जो प्रोग्राम है जो एट मंथ का है, जिसमें मैं आपको पीटी और मेंस दोनों के लिए प्रिपेयर करूंगा। देखिए, जो फोर मंथ वाला प्रोग्राम था इसमें मैं आपको टास्क देता था, ओके, और इसको आपको कंप्लीट करके टेलीग्राम पर सेंड करना होता था। लेकिन अब ये वाला टास्क है थोड़ा अलग है। कैसे? नंबर एक, इसमें टास्क ज़्यादा मिलेगा, ओके, जो टास्क होगा वो आपको ज़्यादा मिलेगा। और नंबर दो, इसमें वीडियो मिला करेंगी, यानी कि जो वीडियो लेक्चर है इसके थ्रू मैं आपको कवर कराऊंगा, यानी कि आपको सिर्फ इसमें रिवीजन करना है और अपनी फोकस स्टडी करनी है। इसीलिए मैं आपको वीडियो लेक्चर दिया करूँगा। इन्हें आपको वो बहुत अच्छे से देखना है, साथ में कॉपी पेन लेकर के बैठना है, जिन की पॉइंट और जि, जिस बेस पे मैं आपको बताता हूँ उसी तरह आपको पढ़ना है। ओके, और देखिए जो एट मंथ की हमारी strategy है, इसमें हम लोग टारगेट करेंगे prelims two thousand twenty one and twenty two को। ओके, इस टाइम जो पीटी और मेंस होते हैं इन्हें आप अगर देखना चाहते हैं तो इस प्रोग्राम से आप जरूर से जरूर ज्वाइन होइए। और हमारे जो चैनल है काफ़ी नया है, तो इसीलिए आप इसको सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, देखिए मैं आपका सपोर्ट कर रहा हूँ, आप थोड़ा मेरा सपोर्ट करिए, तो दोनों का सपोर्ट होगा। चलिए हम लोग देखते हैं चलिए हम लोग देखते हैं कि हमारी एट मंथ की strategy क्या है। और साथ में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो मेंस का सिलेबस है उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, कितने पेपर होते हैं, साथ में मेरिट कैसे बनती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको जानना चाहिए। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी एट मंथ की strategy क्या है, यानी कि मैं आपको किस महीने में कौन से सब्जेक्ट कवर कराऊंगा। तो हमारा जो अभी दिसंबर चल रहा है, दिसंबर में आपका इकोनॉमिक्स कवर कराने वाला हूँ। ओके, इकोनॉमिक्स की सारी वीडियो आपको मिलने लगी है। देखिए, अगर आप लोग इकोनॉमिक्स की सीरीज देखना चाहते हैं तो यहाँ पर एक आई बटन आता है, इस पर क्लिक करिए, जो थ्री डॉट के बगल में होता है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इकोनॉमिक्स की सीरीज मिल जाएगी। अगर आप लोग इसको बाद में इस वीडियो को देख रहे हैं, जैसे जनवरी फरवरी मार्च में देख रहे हैं, तो इसमें और भी सीरीज ऐड हो जाएंगी। जैसे इसके बाद आपको पॉलिटी, कॉन्स्टिट्यूशन और जो हिस्ट्री है उसकी भी मिलने लगेगी। ओके, देखिए अभी हम लोग दिसंबर में आप लोगों को क्या करना है, आपको इस इकोनॉमिक्स को कवर करना है। कैसे? इस सीरीज पे जाइए, इस सीरीज को देखिए स्टार्टिंग से एंड तक, आपकी पूरी इकोनॉमिक्स कवर हो जाएगी। साथ में आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है और इसकी जो ये वन मंथ वाला प्रोग्राम है ये आपको मिल जाएगा। मतलब ये जो प्रोग्राम है ये एट मंथ का है, मतलब अब इसमें मैं पर मंथ आपको प्रोग्राम दूंगा, इसमें बताऊंगा, आपको गाइड करूंगा कि आपको कैसे कवर करना है। ये देखिए एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा। जैसे कि मैंने इसमें बताया है कि दिसंबर में आपको क्या कवर करना है और आपको किस तरह से कवर करना है। जैसे इसमें मैंने बताया रमेश सिंह पढ़ना है, वीडियो लेक्चर, टेस्ट, आपको आंसर राइटिंग करनी है, रिवीजन करना है, करंट अफेयर करना है। साथ में मैंने इसमें बताया है कि आपको किस तरह से जो इकोनॉमिक्स है उसका जो सिलेबस है मैंने एकदम ब्रॉड में आपको समझाऊंगा।
वर्ड टू वर्ड हम लोग डिस्कशन करेंगे। साथ में मैं बताऊंगा इस तरह से कि आपको किस टॉपिक में कौन कौन से पॉइंट है वो पढ़ने चाहिए। तो यानी कि ये बहुत ब्रॉड होने वाला, तो ये वाला पार्ट है ये आपको बाद में मिलेगा, मतलब कल आपको मिल जाएगा। ओके, तो अभी हम लोग फोकस करते हैं कि हमारा एट मंथ वाली स्ट्रेटजी क्या है, और इसके साथ में पर मंथ आपको स्ट्रेटजी मिल जाया करेगी, मतलब जब भी छः तारीख आया करेगी जिस महीने की, उस महीने आपको एक मंथ का प्लान मिल जाया करेगा। ओके, देखिए हम लोग दिसंबर में कवर करेंगे इकोनॉमिक्स। ओके, इकोनॉमिक्स की आपको वीडियो लेक्चर देखना है, सारे के सारे देखने हैं और फोकस स्टडी करनी है यहाँ पर। और हम लोग जनवरी में कवर करेंगे polity and constitution and governance को कवर करेंगे। ओके, और फरवरी में हम लोग कवर करेंगे ज्योग्राफी को। कौन सी ज्योग्राफी? इंडिया और फिजिकल, मतलब फिजिकल ज्योग्राफी हो गई और इंडिया की ज्योग्राफी हो गई, इन दोनों ज्योग्राफी को कवर करेंगे। साथ में यहाँ पर हम एग्रीकल्चर कवर करेंगे। देखिए एग्रीकल्चर है, इसको हम दो पोर्शन में कवर करेंगे। एक तो हम इसे फरवरी में कवर करेंगे, साथ में हम इकोनॉमिक्स के साथ में एक एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा सेक्शन है यहाँ पर कवर करेंगे। ओके, साथ में मार्च में हम लोग कवर करेंगे बर्ड एवं इंडियन हिस्ट्री को कवर करेंगे। अप्रैल में हम art and culture and environment को कवर करेंगे। मई में हम लोग science tech and science tech को कवर करेंगे, साथ में हम इसमें करंट अफेयर को भी कवर करेंगे। ओके, अब देखिए जून में हम केवल जो करंट अफेयर होगा वो पूरे साल का करंट अफेयर हम यहाँ पर रिवीजन करेंगे। हम लोग ऐसा यहाँ पर क्यों कर रहे हैं? अब देखिए हमारा जो पीटी एग्जाम होगा वो सत्ताईस जून को है। ओके, दो हज़ार इक्कीस का जो पीटी होने वाला है यूपीएससी का, वो कब होगा? सत्ताईस जून को होगा। देखिए जो ये प्रोग्राम है बहुत ही साइंटिफिक है, अभी आपको समझ में आ जाएगा ये साइंटिफिक क्यों है। देखिए इन तीन महीने में हम लोग क्या करेंगे, करंट अफेयर, देखिए जो पहले के यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट, देखिए मेन मेन सब्जेक्ट मैंने यहाँ पर कवर करा दिया। इसके बाद में जो सब्जेक्ट है ना वो करंट बेस है, मतलब बहुत ज़्यादा करंट ओरिएंटेड है, इसीलिए मैंने इनको बाद में रखा है। तो आपको दो महीने दो महीने जो हैं साइंस टेक और करंट अफेयर वाले, इन दो महीने में करंट अफेयर के थ्रू मैं आपका रिवीजन कराऊंगा, जिससे आपका पीटी होगा वो बहुत ही बेहतरीन होगा और आराम से क्वालिफाई हो जाएगा। साथ में जो इन्वायरमेंट हो गया, ये भी बहुत बड़ा सेक्शन है जो करंट अफेयर के थ्रू हम लोग कवर करेंगे। ये करंट तो एकदम चलता रहेगा, शुरू से लास्ट लास्ट तक ही करंट अफेयर चलता रहेगा, लेकिन यहाँ पर मैं करंट अफेयर के थ्रू आपका रिवीजन कराऊंगा। और देखिए फिर जब यहाँ पर पीटी हो जाएगा उसके बाद भी हम लोग पढ़ाई स्टॉप नहीं करेंगे। मैं आपको जुलाई में ethics, social justice and society cover कराऊंगा, मतलब ये मेंस के टॉपिक है, इसलिए मैं इसको एक महीने के बाद कवर कराऊंगा, यानी कि जब हमारा पीटी हो जाएगा उसके बाद मैं आपको कवर करा दूंगा। यानी कि पीटी के तीन महीने का आपको समय मिलता है, लगभग में लगभग में तीन महीने का समय मिलता है मेंस के लिए। तो मेंस का जब तक तक वक्त आएगा तब तक मैं आपका पूरा सिलेबस कवर करा दूंगा, ना केवल कवर करा दूंगा बल्कि आपका रिवीजन भी करा दूंगा। साथ में देखिए ऑप्शनल सभी के अलग अलग होते हैं, तो अगर आपको ज्योग्राफी ऑप्शनल है तो टेंशन ना लीजिए, मैं उसे कवर करा दूंगा पूरा। लेकिन अगर आपके और सब्जेक्ट हैं कोई अदर सब्जेक्ट आप लेना चाहते हैं ऑप्शनल के रूप में तो आप मुझे बता दीजिए, मैं उस पर गाइड कर दूंगा, आपको बुक्स बता दूंगा, इतना मैं आपके लिए कर सकता हूँ। ओके, और आप दो से तीन घंटे अगर ऑप्शनल के लिए डेली देंगे तो आराम से कवर कर लेंगे इन्हीं छः सात महीने में। ओके, तो इस तरह हम अपना पूरा प्रोग्राम कवर कर लेंगे। अब हम लोग देखते हैं मेंस का सिलेबस क्या है। देखिए मेंस के सिलेबस को हम दो भागों में बांट करके देख सकते हैं। नंबर एक क्वालिफाइंग पेपर और दूसरा जिनसे मेरिट बनती है। ओके, क्वालिफाइंग पेपर होते हैं छः सौ मार्क्स के होते हैं। ओके, इसमें जो पहला पेपर होता है ये आप चूज कर सकते हैं, मतलब आप कौन सी लैंग्वेज से ये पेपर देना चाहते हैं। ओके, जैसे कि इसमें बाईस लैंग्वेज जो हमारी आठवीं अनुसूची में दी गई है, इसके अलावा इंग्लिश भी इसमें है। ओके, इसके अलावा इंग्लिश भी है, यानी कि इतनी लैंग्वेज में से कोई भी लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं और ये वाला पेपर इसके अनुसार होगा। लेकिन जो पेपर बी है ये कंपलसरी है, हर किसी को देना है। अगर आप हिंदी मीडियम के हैं फिर भी आपको ये इंग्लिश का पेपर क्वालिफाई करना ही करना है। ओके, और देखिए अब ये दोनों पेपर हैं, ये दोनों पेपर तीन सौ तीन सौ मार्क्स के होता है। ओके, तीन सौ तीन सौ मार्क्स के होते हैं और सिर्फ इन्हें आप पास करना होता है। ऐसा नहीं है कि आपको इन्हें बहुत ज़्यादा मार्क्स गेन करने हैं इसका आपको प्रॉफिट होगा। आपको क्या करना है, सिर्फ पास होना है इन्हें, आराम से आप इसको क्वालिफाई कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए, एक दो बुक ले आइए इनकी, आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं। ओके, और देखिए दूसरा पार्ट है जिससे मेरिट बनती है। ये पूरा सेक्शन है जो मैं आपको कवर कराऊंगा और ऑप्शनल अगर आपको ज्योग्राफी है तो ये भी आपका मैं कवर करा दूंगा। ओके, देखिए पेपर फर्स्ट है, इसमें आता है ऐसे, यानी कि निबंध आता है। पेपर टू जिसे बोलते हैं G S paper one, general studies इसकी फुल फॉर्म होती है। जी एस मतलब जी का मतलब जर्नल, एस का मतलब studies, general studies first paper है। इसमें क्या क्या आता है, इसमें आता है इंडियन हेरिटेज और कल्चर, साथ में इसमें आता है history and geography of the world, मतलब जो हिस्ट्री और ज्योग्राफी है वो आपको पूरे विश्व की पढ़नी है, इंडिया को भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि वर्ल्ड के अंदर ही इंडिया आता है ना, इंडिया बाहर थोड़ी ना है इस विश्व के। ओके, और साथ में आपको सोसाइटी पढ़ना है। ये देखिए जो ये सिलेबस है बहुत ज़्यादा साइंटिफिक है। जब आप मेरे साथ दो तीन महीने गुजार लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस सब्जेक्ट के बाद ये सब्जेक्ट क्यों दिया रखा है और यही क्रम क्यों दिया रखा है। तो आपको सिलेबस है बहुत अच्छे से मैं एनालिसिस कराऊंगा इसका, तो आप लोग परेशान ना होइए। और देखिए जी एस पेपर सेकंड है, इसमें आता है governance, constitution, polity, social justice और इंटरनेशनल रिलेशन। ओके, और जो जो पेपर थर्ड है यानी कि जी एस पेपर थर्ड जिसे बोलते हैं, ये बहुत ज़्यादा ओरिएंटेड है, करंट ओरिएंटेड है। देखिए इसमें टेक्नोलॉजी आता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट आता है, biodiversity, environment, security and disaster management, ये सारे सब्जेक्ट हैं। ओके, साथ में साथ में जो पेपर फोर्थ है इसमें देखिए एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड, ये पहले नहीं होता था लेकिन अब इसको ऐड कर दिया है, तो इसे भी हमें पढ़ना पड़ेगा। ओके, देखिए इसको बोलते हैं, आपने सुना होगा नीति शास्त्र के बारे में, बचपन में हमारे पास होता भी था। तो आपकी जो एथिकल पावर है, जो आपका व्यक्तित्व जानने के लिए एक होता है, ये इसको पेपर को अलग से डाला गया जिससे आपके व्यक्तित्व को पहचाना जा सके। इसके अलावा दो पेपर होते हैं, ये होते हैं ऑप्शनल के। किसके होते हैं? ऑप्शनल के। ओके, ऑप्शनल होते हैं तो ऑप्शनल आप कोई भी ले सकते हैं, सोशोलॉजी ले सकते हैं, ज्योग्राफी ले सकते हैं, हिस्ट्री ले सकते हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है वो आप ले सकते हैं। मैंने आपको पहले भी इसके बारे में कई बार बता चुका हूँ। ओके, तो ये टोटल कितना होता है, ये सारे पेपर होते हैं, ये ढाई ढाई सौ मार्क्स के होते हैं, ढाई ढाई सौ मार्क्स के होते हैं, इसलिए जो टोटल होता है वो सत्रह सौ पचास का हो जाता है और प्लस दो सौ पचहत्तर मार्क्स का क्या होता है, इंटरव्यू होता है। तो देखिए पहले ये तो देखिए ये सिर्फ क्वालिफाइंग है दोनों, जो छह सौ मार्क्स है ये तो क्वालिफाइंग है और सत्रह सौ पचास है, इसी में आपकी मेरिट बनती है। इसी मेरिट के बेस पर आपको कॉल आता है, फिर कॉल आएगा, फिर आप जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए, फिर आपको इंटरव्यू में मार्क्स मिलेंगे, फिर इन दोनों को जोड़ के फाइनल मेरिट बनती है और इसी बेस पर आपका क्या होता है, सिलेक्शन होता है। तो आप आराम से सिलेक्शन ले लेंगे। तो जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा करते रहिए और आपको नेक्स्ट वीडियो है दिसंबर का एक कल आपको मिल जाएगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगा दिसंबर में आपको क्या करना है, आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, आपको क्या क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, और जो रमेश सिंह है इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं। देखिए इस जो आपको ये चैनल काफ़ी अच्छा लगा होगा, जाहिर सी बात है आप लोगों ने अगर इकोनॉमिक्स की सीरीज़ देखी होंगी तो आप लोगों के लिए पता ही चल गया होगा कि मैं कैसा पढ़ाता हूँ, एक स्टोरी के थ्रू पढ़ाता हूँ, तो एकदम बोरिंग नहीं है। मैं इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट कहते हैं इतना बोरिंग है, फिर भी उसको इतना इंटरेस्टिंग बना दिया। तो आप लोग मेरा थोड़ा सपोर्ट करिए, मेरा भी मोटिवेशन बना रहना चाहिए ना। तो इसको आप लोग लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। ओके, चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ और डेली आपको इकोनॉमिक्स की सीरीज़ आपको मिलती रहेगी।